C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ 19 आश्रम का अनुमानित व्यय, पृष्ठ संख्या 136 पृष्ठ संख्या 136 में दिए गए बॉक्स में लिखा है, दक्षिण अफ्रीका से लौटकर गांधी जी ने अहमदाबाद में एक आश्रम की स्थापना की। उसके प्रारंभिक सदस्यों तथा सामान आदि का विवरण इस पाठ में है। आरंभ में संस्था यानी आश्रम में 40 लोग होंगे। कुछ समय में इस संख्या के 50 हो जाने की संभावना है। हर महीने औसतन 10 अतिथियों के आने की संभावना है। इनमें तीन या पाँच सपरिवार होंगे, इसलिए स्थान की व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि परिवार वाले लोग अलग रह सकें और शेष एक साथ। इसको ध्यान में रखते हुए तीन रसोई घर हों और मकान कुल पचास हज़ार वर्ग फुट क्षेत्रफल में बने तो सब लोगों के रहने लायक जगह हो जाएगी। इसके अलावा तीन हज़ार पुस्तकें रखने लायक पुस्तकालय और अलमारियाँ होनी चाहिए। कम से कम पाँच एकड़ ज़मीन खेती करने के लिए चाहिए, जिसमें कम से कम तीस लोग काम कर सकें, इतने खेती के औज़ार चाहिए। इनमें कुदालियों, फावड़ों और खुरपों की ज़रूरत होगी। पृष्ठ संख्या एक सौ सैंतीस, बढ़ईगिरी के ये औज़ार भी होने चाहिए। पाँच बड़े हथौड़े, तीन बसूले, पाँच छोटी हथौड़ियाँ, दो एरन, तीन बम, दस छोटी बड़ी छेनियाँ, चार रंदे, एक सालनी, चार केतियाँ, चार छोटी बड़ी बेदनियाँ, चार आरियाँ, पाँच छोटी बड़ी संडासियाँ और बीस रतल कीलें, छोटी और बड़ी, एक मोंगरा यानी लकड़ी का हथौड़ा, मोची के औज़ार। मेरे अनुमान से इन सब पर कुल पाँच रुपया खर्च आएगा। रसोई के लिए आवश्यक सामान पर एक सौ पचास रुपए खर्च आएगा। स्टेशन दूर होगा तो सामान को या मेहमानों को लाने के लिए बैलगाड़ी चाहिए। मैं खाने का खर्च दस रुपए मासिक प्रति व्यक्ति लगाता हूँ। मैं नहीं समझता कि हम यह खर्च पहले वर्ष में निकाल सकेंगे। वर्ष में औसतन पचास लोगों का खर्च छह हज़ार रुपए आएगा। मुझे मालूम हुआ है कि प्रमुख लोगों की इच्छा यह है कि अहमदाबाद में यह प्रयोग एक वर्ष तक किया जाए। यदि ऐसा हो तो अहमदाबाद को पहले बताया गया सब खर्च उठाना चाहिए। मेरी मांग तो यह भी है कि अहमदाबाद मुझे पूरी ज़मीन और मकान सभी दे दे तो बाकी खर्च मैं कहीं और से या दूसरी तरह जुटा लूँगा। अब चूँकि विचार बदल गया है, इसलिए ऐसा लगता है कि एक वर्ष या इससे कुछ कम दिनों का खर्च अहमदाबाद को उठाना चाहिए। यदि अहमदाबाद एक वर्ष के खर्च का बोझ उठाने के लिए तैयार न हो तो पहले बताए गए खाने के खर्च का इंतज़ाम मैं कर सकता हूँ। क्योंकि मैंने खर्च का यह अनुमान जल्दी में तैयार किया है, इसलिए यह संभव है कि कुछ मदें मुझसे छूट गई हों। इसके अतिरिक्त खाने के खर्च के सिवा मुझे स्थानीय स्थितियों की जानकारी नहीं है, इसलिए मेरे अनुमान में भूलें भी हो सकती हैं। पृष्ठ 137 पर बॉक्स में लिखा है, अहमदाबाद में स्थापित आश्रम का संविधान स्वयं गांधी जी ने तैयार किया था। इस संविधान के मसविदे से पता चलता है कि वह भारतीय जीवन का निर्माण किस प्रकार करना चाहते थे। पृष्ठ संख्या 138 यदि अहमदाबाद सब खर्च उठाए तो विभिन्न मदों में खर्च इस तरह होगा। किराया, बंगला और खेत की ज़मीन। किताबों की अलमारियों का खर्च। बढ़ई के औज़ार, मोची के औज़ार। चौके का सामान, एक बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी एक वर्ष के लिए खाने का खर्च छह हज़ार रुपया। घरेलू सामान, चार पतीले, चालीस आदमियों का खाना बनाने के योग्य, दो छोटी पतीलियाँ, दस आदमियों के योग्य, तीन पानी भरने के पतीले या तांबे के कलशे, चार मिट्टी के घड़े, चार तिपाइयाँ, एक कढ़ाई, दस रतल खाना पकाने योग्य, तीन कलछियाँ, दो आटा गूंथने की परातें, एक पानी गर्म करने का बड़ा पतीला, तीन केतलियाँ, पाँच बाल्टियाँ या नहाने का पानी रखने के बर्तन, पाँच पतीले के ढक्कन, पाँच अनाज रखने के बर्तन, तीन तैयां, दस थालियाँ, दस कटोरियाँ, दस गिलास, दस प्याले, चार कपड़े धोने के टब, दो छलनियाँ, एक पीतल की छलनी, तीन चक्कियाँ, दस चम्मच, एक करछा, एक इमाम दस्ता मूसली, तीन झाड़ू, छह कुर्सियाँ, तीन मेजें, छह किताबें रखने की अलमारियाँ, तीन दवातें, छह काले तख्ते, छह रैक, तीन भारत के नक्शे, तीन दुनिया के नक्शे, दो बंबई अहाते के नक्शे, एक गुजरात का नक्शा, पाँच हाथ करघे, बढ़ई के औज़ार, मोची के औज़ार, खेती के औज़ार, चार चारपाइयाँ, एक गाड़ी, पाँच लालटेन, तीन कमोड, दस गद्दे, तीन चेंबर पॉट, चार सड़क की बत्तियाँ। तारीख वैशाख बदी तेरह, मंगलवार, ग्यारह मई 1915।
मेरा ख्याल है कि हमें लुहार और राजमिस्त्री के औजारों की भी ज़रूरत होगी, दूसरे बहुत से औज़ार भी चाहिए, किंतु इस हिसाब से रिपीट, किंतु इस हिसाब से मैंने उनका खर्च और शिक्षण संबंधी सामान का खर्च शामिल नहीं किया है। शिक्षण के सामान में पाँच छह देशी हथकरघों की आवश्यकता होगी। मोहनदास करमचंद गांधी। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतालीस, प्रश्न अभ्यास, लेखा जोखा। प्रश्न एक, हमारे यहाँ बहुत से काम लोग खुद नहीं करके किसी पेशेवर कारीगर से करवाते हैं। गांधी जी छेनी, हथौड़े, बसूले क्यों खरीदना चाहते होंगे? प्रश्न दो, गांधी जी ने अखिल भारतीय कांग्रेस सहित कई संस्थाओं व आंदोलनों का नेतृत्व किया। उनकी जीवनी या उन पर लिखी गई किताबों से उन अंशों को चुनिए जिनसे हिसाब किताब के प्रति गांधी जी की चुस्ती का पता चलता है। तीन, मान लीजिए आपको कोई बाल आश्रम खोलना है। इस बजट से प्रेरणा लेते हुए उसका अनुमानित बजट बनाइए। इस बजट में दिए गए किन किन मदों पर आप कितना खर्च करना चाहेंगे, किन नई मदों को जोड़ना हटाना चाहेंगे। चार, आपको कई बार लगता होगा कि आप कई छोटे मोटे काम जैसे घर की पुताई, दूध दुहना, खाट बुनना करना चाहें तो कर सकते हैं। ऐसे कामों की सूची बनाइए जिन्हें आप चाह कर भी नहीं सीख पाते। इसके क्या कारण रहे होंगे? उन कामों की सूची भी बनाइए जिन्हें आप सीख कर ही छोड़ेंगे। पाँच, इस अनुमानित बजट को गहराई से पढ़ने के बाद आश्रम के उद्देश्यों और कार्य प्रणाली के बारे में क्या-क्या अनुमान लगाए जा सकते हैं। पृष्ठ संख्या 140, भाषा की बात। एक, अनुमानित शब्द अनुमान में इत प्रत्यय जोड़कर बना है। इत प्रत्यय जोड़ने पर अनुमान का न नित में परिवर्तित हो जाता है। यहाँ इत प्रत्यय वाले कुछ और शब्द दिए जा रहे हैं, उनमें मूल शब्द पहचानिए और देखिए कि क्या परिवर्तन हो रहा है। शब्द हैं प्रमाणित, व्यथित, द्रवित, मुखरित, झंकृत, शिक्षित, मोहित, चर्चित। इत प्रत्यय की भांति इक प्रत्यय से भी शब्द बनते हैं और तब शब्द के पहले अक्षर में भी परिवर्तन हो जाता है। जैसे सप्ताह धन इक यानी साप्ताहिक। यहाँ इक प्रत्यय से बनाए गए शब्द दिए जा रहे हैं। इनमें मूल शब्द पहचानिए और देखिए कि क्या परिवर्तन हो रहा है। शब्द हैं मौखिक, संवैधानिक, प्राथमिक, नैतिक, पौराणिक, दैनिक।
दो, बैलगाड़ी और घोड़ा गाड़ी शब्द दो शब्दों को जोड़ने से बने हैं। इसमें दूसरा शब्द प्रधान है, यानी शब्द का प्रमुख अर्थ दूसरे शब्द पर टिका है। ऐसे समास को तत्पुरुष समास कहते हैं। ऐसे छह शब्द और सोचकर लिखिए और समझिए कि उनमें दूसरा शब्द प्रमुख क्यों है।
अभी आप सुन रहे थे ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.